नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू एलएनसी एक्सप्लेन्ड। अभी रिसेंटली अफगानिस्तान के वाइस प्रेसिडेंट अमरुल्ला सालेह ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्वीट किया और इस ट्वीट में उन्होंने शेयर की है एक ये आइकॉनिक फोटोग्राफ 1971 Pakistan सरेंडर की, और उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, we don't have such a picture in our history and won't ever have. Yes, yesterday I flinched for a fraction of a second as a rocket flew above and landed a few meters away. Dear Pak Twitter attackers, Taliban and terrorism won't heal the trauma of this picture. Find other ways. मतलब उन्होंने ये कहा कि ऐसी पिक्चर, ऐसी फोटोग्राफ ना तो अफगानिस्तान की हिस्ट्री में है और ना ही आगे कभी होगी। उन्होंने कहा कि भाई हाँ, मैं थोड़ा सा डर गया था जब रॉकेट अटैक्स हुए हमारे यहां पर, लेकिन उन्होंने Pakistan पर ट्रोलर्स हैं उनको टारगेट करते हुए कहा कि तालिबान और तालिबान के द्वारा फैलाया जा रहा जो टेररिज्म, जिसको कि ये पाकिस्तानी इतना सपोर्ट कर रहे हैं, वो इस पिक्चर के ट्रॉमा को कम नहीं करेगा, ठीक नहीं कर पाएगा। उसके लिए आपको you have to find other ways, तुम्हें इसके लिए दूसरे तरीके ढूंढने पड़ेंगे। अब सवाल उठता है कि भाई अमरुल्ला सालेह को ये ऐसा ट्वीट करने की जरूरत क्या पड़ी? तो इस ट्वीट में अमरुल्ला सालेह ने एक रॉकेट अटैक की बात की। तो पहले मैं आपको ये रॉकेट अटैक की वीडियो दिखा देता हूं।
अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
तो ये वीडियो है उस रॉकेट अटैक की जिसके बारे में अमरुल्ला सालेह ने अपनी ट्वीट में जिक्र किया। यहां अफगानिस्तान के प्रेसिडेंशियल पैलेस में ईद के मौके पर नमाज पढ़ी जा रही थी और यहां प्रेसिडेंट अशरफ गनी और वाइस प्रेसिडेंट अमरुल्ला सालेह दोनों मौजूद थे। अब यहां अचानक रॉकेट्स के जोर की आवाज की वजह से अमरुल्ला सालेह थोड़ा रिएक्ट कर गए और ये बहुत ही नॉर्मल सी बात है, अगर कोई भी आदमी अचानक से कोई जोर की आवाज सुनेगा तो रिएक्ट करेगा ही। तो उनके इस रिएक्शन की वजह से पाकिस्तानियों ने उनकी ट्रोलिंग स्टार्ट कर दी। तो इस ट्रोलिंग के जवाब में अमरुल्ला सालेह ने 1971 की इस आइकॉनिक पिक्चर को पोस्ट किया, जिसमें जनरल ए ए के नियाजी अपने तिरानवे हजार सोल्जर्स के साथ इंडियन आर्मी के सामने सरेंडर करते नजर आ रहे हैं। और ये वर्ल्ड वॉर टू के बाद से अब तक का दुनिया का सबसे बड़ा सरेंडर है। तो इस पिक्चर को पोस्ट करके अमरुल्ला सालेह ने पाकिस्तानियों के जख्मों पर नमक छिड़का नहीं, जोर से रगड़ दिया। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद, जय हिंद।